नमस्कार किसान भाइयों, आप सभी का आपके एग्रीकल्चर ब्लॉग यूट्यूब चैनल पर एक बार फिर से स्वागत है। किसान भाइयों, आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि आप किसी भी फसल को खरपतवार से मुक्त कैसे करें, क्योंकि किसान भाइयों अक्सर फसल में सबसे ज़्यादा खरपतवार निकालना ही दुखदायक होता है। इसलिए किसान भाइयों, एक देसी जुगाड़ हम आपको बताएँगे जिससे आप खरपतवार को पूरी तरह से नष्ट कर सकते हैं। उस हर्बिसाइड का नाम है ग्लोरी इकहत्तर, जिसमें ग्लाइफोसेट इकतालीस परसेंट आता है। एक सोलह लीटर के टंकी में आपको दो सौ एम एल ग्लाइफोसेट इकतालीस परसेंट डालना है। ये देख सकते हैं किसान भाइयों, ये एक ढक्कन दो सौ एम एल का है, इसमें डालना है। उसके बाद आपको इस देसी जुगाड़ से स्प्रे पंप में एक बोतल को काट के बाँध देना है अच्छे तरीके से, जिससे बैगन के पौधे पर दवा ना जाए। आप देख सकते हैं ये तीन दिन बाद है जो हम घास की दवा मारे थे। बैगन के आसपास देख सकते हैं कितनी अच्छी तरीके से घास नष्ट हो गई है और बैगन अच्छा दिखने लगा है और ये घास पूरी तरह जड़ से समाप्त हो गई है, दोबारा इसमें घास जल्दी नहीं उगेगा। तो किसान भाइयों, आप इसी तरह से दवा का छिड़काव करके अपने फसल को घास से मुक्त कर सकते हैं, खरपतवार से मुक्त कर सकते हैं। ये देखिए तीन दिन हो गया है, एकदम पीला हो गया है घास और बैगन का पौधा पूरी तरह से सुरक्षित है। ये थोड़ा थोड़ा इसलिए बचा के मारे, अगर वो बैगन के बगल में मारते तो बैगन भी जल जाता है, इसीलिए बैगन के बगल में नहीं मारे हैं। आप भी इसी तरह से बैगन हो या कोई भी फसल हो, बैगन हो, आपको अगर धान के मेड़ पर मारना हो तब भी आप इस बोतल को इसी तरह जिस तरह बांधे हैं इसी तरह बाँध के पौधे को बचाकर पौधे पर उसका धुआँ हवा पड़े ना, नहीं तो जल जाएगा। आपको एकदम मस्त अच्छे से ढक, डब्बे से ढक लेना है मशीन को। उसके बाद पौधे के चारों तरफ मारना है, इससे पौधे पौधे सुरक्षित रहेंगे और जो पौधे के बगल कोई सी भी प्रकार का कोई खरपतवार होगा तो वह पूरी तरह से नष्ट हो जाएगा। किसान भाइयों, आप देख सकते हैं किस तरह से बैगन को बचाया जा रहा है। इतनी ज़्यादा खरपतवार है, इतनी ज़्यादा खरपतवार है कि बैगन के पौधे में जो भी खाद वाद दिया जाता है वो सभी के सभी घास उठने में लग जाते हैं और पौधे को, बैगन के पौधे को पूरी तरह से नहीं मिल पाता। इससे आप इस दवा से खरपतवार मुक्त कर सकते हैं, खरपतवार को नष्ट कर सकते हैं और जो भी सूक्ष्म पोषक तत्व और उर्वरक देंगे वो पौधों में सीधा पहुंचेगा। इससे पौधों का वृद्धि एवं विकास अच्छे से होगा। जब खे जब किसी भी फसल में खरपतवार नहीं रहते हैं तो पौधों का विकास अच्छा होता है, पौधे अधिक उत्पादन देते हैं।
किसान भाई, इस देसी जुगाड़ संबंधित किसी भी कृषि संबंधित जानकारी के लिए आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करें। मैं Amit Chaurasia agriculture blog YouTube channel से ऐसा ही वीडियो आप सबके बीच लेकर आता रहूँगा। कृषि संबंधित किसी भी जानकारी के लिए कमेंट बॉक्स में कमेंट करें, नहीं तो अबाउट में व्हाट्सएप नंबर है, वहाँ पे जाकर आप खेती संबंधित किसी भी जानकारी को पूछ सकते हैं। धन्यवाद। मैं Amit Chaurasia agriculture blog YouTube channel से खेती संबंधित ऐसी ही प्यारी प्यारी जानकारी लेकर आता रहूँगा। आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा किसान भाइयों तक शेयर करें और लाइक करें, और अगर आप वीडियो देख रहे हैं अभी तक आप सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब करें, कमेंट करें और इस देसी जुगाड़ के बारे में सब कुछ हम आपको बता दिए हैं। ऐसा ही वीडियो लेकर आएंगे।